हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, लास्ट क्लास में हम सभी ने फोर्थ चैप्टर शुरू किया था, carbon and its compound, और उसमें हम लोगों ने एल्केन, एल्कीन, एल्काइन तक के टॉपिक्स को कवर कर लिया था, ठीक है। और आज हम लोग बच्चों कवर करने जा रहे हैं किसे? आज हम कवर करने जा रहे हैं भाई साइक्लो हाइड्रोकार्बन, ठीक है, साइक्लिक हाइड्रोकार्बन, ठीक है, चक्रीय हाइड्रोकार्बन। भाई अगर मैं साइक्लो हाइड्रोकार्बन की बात करूं, साइक्लिक हाइड्रोकार्बन की बात करूं, चक्रीय हाइड्रोकार्बन की, तो ये क्या है कि इसमें ना बच्चों जो स्ट्रक्चर आएगा वो आपका बंद आएगा, मतलब चाहे वो ट्रायंगुलर शेप में हो, चाहे वो क्वाड्रिलेटरल शेप में हो, पेंटागोनल शेप में हो, हेक्सागोनल शेप में हो, वो चारों तरफ से हर जगह से क्या आएगा, बंद आएगा। यानी हर तरफ से carbon और हाइड्रोजन एक दूसरे को क्या कर रहे होंगे, पैक कर रहे होंगे, और उनके बॉन्ड भी पूरी तरीके से क्या होंगे, कंप्लीट होंगे। बॉन्ड भी पूरी तरीके से क्या होंगे, कंप्लीट होंगे। जैसे देखो, जैसे आपके लिए मैं उदाहरण ले लूं, C S two, C S two, C S two और ये आप देख रहे हो हर जगह से एक दूसरे से बंद है, और बंद होने के साथ साथ ये पूरी तरीके से फुलफिल भी है, क्योंकि मैंने आपको सिखाया कि भाई carbon के पास चार बॉन्ड होने चाहिए। carbon के पास कितने बॉन्ड होने चाहिए, चार। तो भाई इसके पास तो एक दो है, इसके पास एक दो है, इसके पास एक दो है, और कह रहे हो आप, फिर भी कह रहे हो कि सर, अ, कह रहे हो कि सर ये सही है बिल्कुल, तो सही कैसे है भाई? सही होने का कारण क्या है? तो सही होने का कारण ये है कि इसके बॉन्ड पूरे हैं, लेकिन वो आपको दिखाई नहीं दे रहे, छुपे हुए। तो भाई उन छुपे हुए को दिखाते हैं ना, शो करते हैं आपको कैसे। अब देखो ये सी है, एक बॉन्ड यहाँ था, एक बॉन्ड यहाँ, एक बॉन्ड यहाँ था, एक बॉन्ड यहाँ था, है ना, दो बॉन्ड तो ये हो गए। अब बाकी के दो बॉन्ड का है, एक ऊपर एक नीचे, देखो क्योंकि दो हाइड्रोजन है ना, तो एक ऊपर और एक नीचे, हो गए चार। इसी तरीके से एक सी, अब इस वाले सी का ये एक बॉन्ड, ये एक बॉन्ड, हाइड्रोजन हाइड्रोजन हो गया। फिर एक ये सी, हाइड्रोजन हाइड्रोजन, फिर एक सी, ठीक है। इस तरीके से क्या हुआ भाई कि ये और ये सीन, ये और ये सीन पूरी तरीके से क्या हुआ, मैच कर गया। कैसे? क्योंकि इसमें भी बॉन्ड पूरे हैं, इसमें भी बॉन्ड पूरे हैं। अब आती है बात इसको नाम देने की, क्योंकि हर जगह से ये बंद है तो इसलिए इसका नाम पड़ा साइक्लो हाइड्रो carbon. क्या नाम पड़ा? साइक्लो, सॉरी, ओहो क्या बोल रहा हूं मैं, साइक्लिक, साइक्ल, साइक्लो, एक दो तीन, तीन carbon है तो भाई तीन carbon का क्या होता है? प्रोपेन यानी प्रॉप, और हर जगह सिंगल बॉन्ड है तो साइक्लोप्रोपेन। क्या नाम बनेगा? साइक्लोप्रोपेन। इसी तरीके से C H two, C H two, C H two, C H two और ये, तो हर जगह से बंद है तो ये बनेगा साइक्लो ब्यूटेन। क्या बनेगा? साइक्लोब्यूटेन। ठीक है, इसी तरीके से एक और देखेंगे, C H two, C H two, C H two, C H two, C H two और ये, ठीक है, तो हर जगह से पैक्ड है तो इसको कहेंगे साइक्लो, साइक्लोपेंटेन। क्या बोलेंगे इसे? साइक्लोपेंटेन। हर जगह से बॉन्ड पूरे हैं। अब इसको अगर मैं बोलूं C H two, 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 ये, तो इसका नाम पड़ेगा साइक्लो, छह carbon है, हर जगह सिंगल बॉन्ड है, हेक्सेन, तो क्या नाम पड़ा इसका? साइक्लोहेक्सेन। क्या नाम पड़ा इसका? साइक्लोहेक्सेन। ठीक है, अच्छा एक फॉर्म और है, मान लीजिए इसमें आ गया C H, C H, C H, C H, C H, C H और ये। भाई अब तक आप देख रहे थे कि हर किसी के नीचे टू लगा हुआ था, लेकिन अब तो लगा हुआ है अकेला एच, तो बॉन्ड तो पूरे हुए ही नहीं, क्योंकि एक दो और एच तीन, एक दो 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 एच तीन, तो भाई इसके बॉन्ड पूरे करने, तो ऐसी सिचुएशन में एक छोड़ के एक डबल बॉन्ड लगा दो, एक छोड़ के एक क्या लगा दो, डबल बॉन्ड लगा दो, तो क्या बन गया? देखो सी एक दो तीन बॉन्ड एक हाइड्रोजन चार, एक दो तीन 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 हाइड्रोजन चार। ठीक है, तो ऐसे में नाम पड़ेगा साइक्लो, छह carbon है, हेक्स, लेकिन डबल बॉन्ड है तो ईन, तो नाम क्या पड़ा? साइक्लोहेक्सीन। और बच्चों इसका दूसरा नाम होता है बेंजीन। क्या नाम होता है इसका दूसरा? बेंजीन। इसका दूसरा नाम क्या होता है? बेंजीन नाम होता है। क्या नाम होता है? बेंजीन नाम होता है। ठीक है बच्चों, इस तरीके से बनता है। ठीक, इसका एक फिगर और होता है, C H, C H, C H, C H, C H, C H और ये, और बीच में गोला ऐसे। तो भाई आप चाहो ऐसे बनाओ, आप चाहो ऐसे बनाओ, दोनों के दोनों साइक्लोहेक्सीन यानी बेंजीन का ही सिंबल है। किसका सिंबल है? बेंजीन का ही सिंबल है। क्लियर? तो इस तरीके से प्रॉपर तरीके से भाई आप इसको नोट कर लीजिए। फिर एल्काइल ग्रुप पढ़ाने जा रहा हूं मैं। क्या पढ़ाने जा रहा हूं? एल्काइल ग्रुप। जल्दी कर लीजिए।
चलिए ये नोट हो गया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं साइक्लिक हाइड्रोकार्बन में, मतलब ये साइक्लिक हाइड्रोकार्बन आपका खत्म। आप पढ़ेंगे एल्काइल ग्रुप। कौन सा ग्रुप? एल्काइल ग्रुप। ठीक है, चलिए अगला आता है एल्काइल ग्रुप। अगला आता है एल्काइल ग्रुप, ठीक है, एल्काइल समूह। ठीक है बच्चों, अब बात आती है कि एल्काइल ग्रुप होता क्या है, कैसे बनता है, किससे फॉर्म होता है। तो देखो एल्काइल ग्रुप ना बच्चों एल्केन से ही फॉर्म होता है। एल्काइल ग्रुप जो होता है वो हमारे एल्केन से ही फॉर्म होता है, यानी एल्केन से एल्काइल ग्रुप को फॉर्म किया जाता है। कैसे किया जाता है? एक हाइड्रोजन को हटा के। कैसे करके? एक हाइड्रोजन को हटा के। जैसे कैसे हटाते हैं जरा देखिए, जैसे यहां पर आपके पास है सी एच फोर, इसमें से एक हाइड्रोजन हटा दिया तो ये बन जाएगा बॉन्ड सी एच थ्री। माइनस मत बोल, बोलना आप इसको, कहीं बोलो कि हाँ जी ये माइनस है, माइनस नहीं है। जब बॉन्ड यहां से एक हाइड्रोजन हटेगा तो बॉन्ड अकेला रह जाएगा, तो बॉन्ड सी एच थ्री बन जाएगा। तो कैसे बनेगा देखो, आप भाई सी एच फोर को ऐसे बनाते हैं, है ना, और जैसे ही इसमें से एक हाइड्रोजन हटाओगे तो बनेगा bond C H H H. अब ये हाइड्रोजन जरूरी नहीं है यही हटाना है, कोई सा भी हाइड्रोजन आप यहां से क्या कर सकते हैं, हटा सकते हैं। तो ये बन जाएगा इस तरीके से। तो जब इसके सारे बॉन्ड पूरे थे तो आपने नाम इसको क्या दिया था, एक carbon था तो मीथेन, एक carbon था तो मीथेन। लेकिन भाई अब एक बॉन्ड हट गया तो भाई क्या रहेगा, एक carbon है तो रहेगा मिथ, लेकिन अब की बार इसका क्या जुड़ जाएगा, आइल। तो क्या नाम बन गया, मिथाइल। क्या नाम बन गया इसका, मिथाइल। इसी तरीके से सी टू एच फाइव है, तो ये क्या बन, ये भाई बॉन्ड हटाएँगे तो C two, sorry C two S six है, बॉन्ड हटाएँगे तो सी टू एच फाइव, ठीक है, एक हाइड्रोजन हटाने पे। क्यों? क्योंकि जैसे दो carbon है, एक दो तीन चार पाँच छह, सारे फुलफिल है, कोई सा भी हटा दो, मान लो ये हटा दो, ऊपर का हटा दो, कोई सा भी हटा दो, तो मान लो ऊपर वाला भी हटा दिया अगर हमने, तो बनेगा H C H H H H H, एक बॉन्ड हट गया ना, तो नाम क्या पड़ा इसका? नाम है, दो carbon है एथ और सारे बॉन्ड सिंगल एथेन, ये है दो दो carbon है एथ, एक बॉन्ड बच गया एथाइल, तो क्या बन गया भाई? एथेन और एथाइल। क्या बन गया? एथेन और एथाइल। कोई दिक्कत, कोई समस्या? नोट कीजिए भाई, नोट कीजिए, ठीक है। चलो भाई, ठीक है। अब इन चीजों को क्यों सिखाया जाता है? इन चीजों को इसलिए सिखाया जाता है ताकि हम नेमिंग कर सके, नॉमेनक्लेचर कर सके, ठीक है। तो टॉपिक का नाम ये उतार लिया होगा आपने, अब टॉपिक का नाम लिखिए नॉमेनक्लेचर, ठीक है। ज्यादा डीप नहीं सीखेंगे, हल्का फुल्का सीखेंगे हम, नॉमेनक्लेचर, ठीक है, ठीक है। और नॉमेनक्लेचर भी मैं आपको किसमें सिखा दूँगा? आइसोमर में सिखा दूँगा। किसमें सिखा दूँगा? आइसोमर्स। हिंदी में कहते हैं समावयव। क्या कहते हैं इसको? समावयव, आइसोमर्स। ध्यान से सुनिएगा क्या क्या टॉपिक है और क्या पढ़ाना चाह रहा हूँ मैं। बच्चों आइसोमर्स जो होते हैं ना हमारे, आइसोमर्स क्या होते हैं? जिनका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है लेकिन स्ट्रक्चर अलग अलग है। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या है? सेम, लेकिन स्ट्रक्चर क्या होंगे? अलग अलग। जरा देखो कैसे, पहले यहाँ पे which molecular formula formula is same are same but their structures are different, ठीक है। जिनके, एक मिनट बच्चों आ रहा हूं, यार भाई ऊपर रिकॉर्डिंग चल रही है, तुम यहाँ अपनी रामायण चालू कर रखी है। क्लास है जयशंकर जी कहाँ है? फोन करो ना, क्या नीचे क्या कर रहे हो?
क्लास ले नीचे है क्या? क्लास ले नीचे।
तो जो क्लास की टाइमिंग तुम्हारी है ना,
हाँ अभी आते होंगे।
हल्ला मत करो भाई, ऊपर रिकॉर्डिंग में आ जाती है आवाजें। जिनके आणविक सूत्र समान है लेकिन संरचनाएँ अलग-अलग हैं, संरचनाएँ अलग-अलग हैं, ठीक है जी। अब देखो इससे सीखेंगे हम, क्या सीखेंगे कि भाई फॉर्मूले तो सारे सेम है, फॉर्मूले सबके, यानी मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जो रहेगा वो सेम रहेगा, लेकिन जो इनका स्ट्रक्चर होगा वो बिल्कुल डिफरेंट होगा। कैसे होगा देखो जरा, जैसे मान लो मैंने एक एग्जांपल लिया सी फोर एच टेन, तो आपने क्या बोला भाई, सी फोर एच टेन का मतलब ये हुआ कि भाई Carbon चार है हाइड्रोजन टेन, यानी चार का डबल आठ, आठ में दो जाता दस, यानी एल्केन ग्रुप से आपने तुरंत नाम दिया इसको ब्यूटेन। क्या नाम दिया? ब्यूटेन। भाई हिंदी वालों ब्यूटेन को ब्यूटेन ही कहते हैं हिंदी में, कहीं आप कहीं सोचो कि भाई सर तो हिंदी में पढ़ा ही नहीं रहे। अच्छा, अब इसको स्ट्रक्चर में फॉर्म में बदलते हैं, जैसे इसको चेंज करो, जैसे इसको चेंज करो तो सी एच फोर, अब जैसे सी फोर है ना तो इसको आपको चार में ही तोड़ना है। अब ये बात ध्यान रखना, जैसे सी फोर है तो चार में तोड़ो, सी पांच है तो पांच में तोड़ो, सी सिक्स है तो छह में तोड़ो, ठीक है। तो सी फोर है चार में तोड़ो भाई, C H three, C H two, C H two, C H three. अब ये चीज भी फिक्स है, शुरू में और लास्ट में सी एच थ्री होगा और बीच में सिर्फ सी एच टू चलेंगे। शुरू में लास्ट में सी एच थ्री और बीच में क्या चलेंगे, सी एच टू, ठीक है। नाम अभी भी क्या पड़ेगा, ब्यूटेन। नाम अभी भी क्या पड़ेगा, ब्यूटेन। लेकिन कुछ केस बदल भी सकते हैं, कैसे बदलेंगे देखो जरा। इसने बोला भाई तू एक हाइड्रोजन ले ले, ठीक है, इसने बोला कि भाई तू ना एक हाइड्रोजन ले ले, ले, लेकिन एक शर्त है। क्या शर्त है भाई? तो हाइड्रोजन ले ले, लेकिन शर्त यह है कि तुझे अपनी जगह छोड़नी पड़ेगी, यहाँ से तुझे हटना पड़ेगा, या तो ऊपर जा या तो नीचे जा, लेकिन अपनी जगह छोड़ भाई। कह रहा ठीक है भाई, पहले हाइड्रोजन तो दे भाई, पैसा आएगा तभी तो जगह छोड़ेंगे, ऐसे कैसे छोड़ दे भाई, ठीक है। तो चलो ठीक है जी, इसने हाइड्रोजन दे दिया, हाइड्रोजन दे दिया तो दो थे तो एक बचेगा भाई, दो थे ना, एक हाइड्रोजन दे दिया एक बचा, लेकिन इसने अपनी जगह छोड़ दी और जगह छोड़ के कहाँ आ गया, नीचे। अब यहाँ तीन लगेगा, क्यों लगेगा तीन? क्योंकि दो थे, एक हाइड्रोजन इससे लिया तो हो गया तीन। क्या लिया था भाई इससे? हाइड्रोजन, और ये तो पहले से ही था। तो अब बात आती है यहां, अब देखो अब तक स्ट्रक्चर था बिल्कुल सिंपल, लेकिन अब के स्ट्रक्चर में आप देख रहे होगे एक ब्रांच आ गई नीचे। क्या आ गई भाई? एक नीचे ब्रांच आ गई, नीचे क्या आ गई? ब्रांच आ गई। तो अब ऐसी सिचुएशन में हम क्या करें? तो जब ब्रांच आ जाए ना बच्चों, तो ये देखो ब्रांच पास कहां से पड़ रही है, गिनती के लिए पास कहां से पड़ रही है। तो गिनती गिनो, एक दो तीन, दो पे आ रहा ब्रांच, एक दो तीन, इधर से भी दो पे आ रहा ब्रांच, मतलब इधर से गिनती गिन रहा हूं तब भी दो पे आ रहा, इधर से गिनती गिन रहा हूं तब भी दो पे आ रहा, तो इसका मतलब कहीं से भी शुरू कर दो, एक दो तीन, यानी दो नंबर पे ब्रांच। तो भाई दो नंबर पे अभी अभी एल्काइल ग्रुप पढ़ाया मैंने आपको, अभी अभी क्या पढ़ाया है? Alkyl group. Bond C S three का नाम क्या होता है? मिथाइल, याद है? बॉन्ड सी एस थ्री का मतलब क्या होता है? मिथाइल। तो दो पे, यानी दो नंबर पे मिथाइल, दो नंबर पे मिथाइल, कॉमा। अब कितने carbon बच गए? तीन carbon बच गए, तो नाम क्या पड़ेगा? तीन का प्रॉप, सिंगल बॉन्ड है एन, प्रोपेन, ठीक है भाई। बॉन्ड सी एस थ्री का कितने नंबर पे? दो नंबर पे, तो दो नंबर पे मिथाइल, तीन carbon है, प्रोपेन, ठीक। इसी तरीके से सी फाइव एच ट्वेल्व, इसी तरीके से सी फाइव एच ट्वेल्व ये दिया हुआ है आपको, नाम आप अच्छे से जानते हैं, इसका नाम है पेंटेन। क्या नाम है? पेंटेन। अब अगर आप इसे ओपन करेंगे तो क्या बनेगा देखो, C H three, C H two, C H two, C H two, C H three. समझाया था ना मैंने, क्या समझाया था मैंने कि भाई सी फाइव एच ट्वेल्व है तो पांच है तो पांच बार तोड़ो, शुरू वाले आखिरी वाले में सी एच थ्री लेंगे और बीच वाले में सी एच टू लेंगे, सी एच टू लेंगे, ठीक है। नाम पड़ेगा पेंटेन। अब फिर से वही कहानी, भाई इसने बोला यार एक हाइड्रोजन ले ले लेकिन अपनी जगह छोड़ दे, तो कह रहा ठीक है भाई पहले हाइड्रोजन दे फिर जगह छोड़ूंगा, तो कह रहा ठीक है ले भाई पकड़। इसने अपना एक हाइड्रोजन दे दिया, दो था एक बचा, इसने हाइड्रोजन लिया नीचे आ गया, सही बात है। अब ये क्या बचा, ये तो भाई ये खिसक के तो नीचे आ गया, बचा ये सी एच टू और बचा ये सी एच थ्री, ठीक है। अब बात आती है इसका नाम देना, हाँ जी, तो बच्चों, तो बच्चों इसका नाम देना अब हमें, तो नाम कैसे देंगे? मैंने क्या बताया, जहाँ से ब्रांच पास पड़े, तो भाई यहाँ से ब्रांच गिनूँगा तो एक दो तीन पे आएगा, और यहाँ से ब्रांच गिनूँगा तो एक और दो, तो दो नंबर पे भाई यहाँ से करूँगा मैं एक दो तीन चार। तो हाँ भाई दो नंबर पे बॉन्ड सी एस थ्री क्या होता है? मिथाइल, दो नंबर पे मिथाइल, जहाँ से बॉन्ड पास पड़े वहाँ से, यानी जहाँ से ब्रांच पास पड़े गिनती वहाँ से। भाई इसका नाम तो आ गया, अब कितने carbon बचे? एक दो तीन चार, तो नाम क्या पड़ेगा चार में? ब्यूटेन। तो नाम क्या है बच्चों? दो पे मिथाइल ब्यूटेन। क्या नाम आया? दो पे मिथाइल ब्यूटेन। ठीक है, अब बात आती है भाई इसी में एक और काम हो सकता है, क्या? अब कह रहा मेरे पास भाई अभी भी एक जगह बचा है, ये कह रहा है, ये बंदा कह रहा है कि अभी भी मेरे पास एक जगह बची है और तू भैया एक हाइड्रोजन तू भी ले ले। तो कह रहा ठीक है भाई, लेकिन तेरे को पता ही है भाई जगह तो छोड़नी पड़ेगी जब हाइड्रोजन लेगा, तो छोड़ेगा ना जगह ये सी एस थ्री, अब ये बन जाएगा सी, ये बन जाएगा सी। क्यों बन जाएगा? क्योंकि भाई इसने अपना जो बचा हुआ एस था वो भी इसको दे दिया, और भाई जब इसको दे दिया तो ये अपनी जगह छोड़ के कहाँ चला जाएगा? ऊपर। क्यों जाएगा ऊपर? क्योंकि नीचे वाला स्लॉट पहले से ही बुक है। तो C S three, C S three. अब कहीं से भी गिनती शुरू कर लो, एक दो तीन, एक दो तीन, भाई कहीं से भी गिनती कर लो दो पे ही आ रहे हैं। तो भाई दो कॉमा दो क्यों लिखा दो बार दो? क्योंकि एक बार दो पे ऊपर ब्रांच है और एक दूसरी बार दो पे नीचे ब्रांच है, इसलिए लिखा दो कॉमा दो। और ब्रांच दिख कितनी बार रहा है? दो बार। और दो बार दिख क्या रहा है? डाई मिथाइल। दिख क्या रहा है? डाई मिथाइल, क्योंकि एक मिथाइल नीचे दिखाई दे रहा है, एक मिथाइल ऊपर दिखाई दे रहा है, इसलिए डाई मिथाइल। डाई मिथाइल का मतलब कि भाई हमें इसमें दो बार मिथाइल दिखाई दे रहा है। और कौन से नंबर पे दिखाई दे रहा है? पहला वाला भी दो नंबर पे दिखाई दे रहा है और दूसरा वाला भी दो नंबर पर ही दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो ये दोनों तो हो गए, बचे तीन carbon. तो ये तीन carbon क्या बनेंगे? प्रोपेन। क्या नाम बनेंगे? प्रोपेन। कोई दिक्कत किसी बच्चे को? कोई समस्या? ठीक है, जल्दी से आप लोग मुझे ये करके दिखाओ। अब सी सिक्स एच फोर्टीन करो, ये करके दिखाओ, फिर इसके बाद और भी कुछ जरूरी बातें और स्पेशल टाइप का नाम बताता हूं। ठीक है, चलो बच्चों अब देखो ये आपने कोशिश की होगी करने की, ठीक है, तो इसको करवाता हूं मैं। तो आपने लिया होगा सी एस थ्री, पहले तो नाम दो, छह carbon है, हेक्स, सिंगल बॉन्ड होगा एन, कैसे, क्योंकि छह डबल से दो ज्यादा है। हाँ भाई, C H two, C H two, C H two, C H two, C H three, सही बात है, एक दो और ये चार ये, तो क्या नाम पड़ गया इसका, भी नाम क्या पड़ेगा, हेक्सेन। अब वही वाली बात, जरूरी नहीं है सिर्फ यही देगा, मान लो ये भी दे सकता है। इसने कह दिया कि भाई ये ले, तू ले ले भाई, हाइड्रोजन ले ले, ठीक है, लेकिन जगह छोड़नी पड़ेगी। कह रहा ठीक है भाई, तो यहां पे आएगा एच, जगह छोड़ी, नीचे आया सी एच थ्री, बचा C H two, C H three. अब गिनती गिनो भाई, एक दो तीन, एक दो तीन, दोनों तरफ से भाई तीन पे ही आ रहा तो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो क्या नाम पड़ेगा इसका, इसका नाम पड़ेगा तीन पे बॉन्ड सी एच थ्री मतलब मिथाइल, और फिर पांच है तो पांच है तो क्या बनेगा, पेंटेन, सही बात है। लेकिन एक और कह सकता है भाई तू ले ले ले, ठीक है, तू भी ले ले भाई, क्योंकि मेरे पास जगह बची हुई है और एक हाइड्रोजन भी एक्स्ट्रा है, अपनी जगह छोड़नी पड़ेगी। कह रहा ठीक है भाई, C S three, C S two, C, ये ऊपर चला गया सी एस थ्री, और नीचे वाला स्लॉट तो पहले से ही बुक है, और क्या बना सी एस थ्री, ठीक है, क्योंकि ये वाला तो ऊपर शिफ्ट हो गया ना, बचा सी एस थ्री। लेकिन अब गिनती कहां से शुरू होगी, यहां से एक दो तीन चार, क्यों, क्योंकि यहां से तो एक दो तीन पे आएगा, यहां से दो पे आ रहा है, तो नाम क्या बचा, दो कॉमा दो पे, दो कॉमा दो पे, ऊपर और नीचे क्या है भाई, डाई मिथाइल, क्या है, डाई मिथाइल, ऊपर और नीचे दो कॉमा दो पे क्या, डाई मिथाइल, और क्या बनेगा साथ में, हाँ भाई चार carbon है, ब्यूटेन, चार carbon है, क्या बन गया, ब्यूटेन। तो दो कॉमा दो डाई मिथाइल, और ये क्या बन जाएगा भाई, ब्यूटेन, क्या बन जाएगा, ब्यूटेन। कोई दिक्कत, कोई समस्या नहीं ना, ठीक है बच्चों। तो ये दो कॉमा दो डाई मिथाइल ब्यूटेन इस तरीके से चलेगा। अच्छा अब एक तरीका और है, एक काम और कर सकते हैं हम भाई, एक काम और कर सकते हैं हम, क्या कर सकते हैं, हम्म, हाँ ये कर सकते हैं कि मान लो ये वाला हाइड्रोजन इसको ना देके इसको दे दिया, ये वाला हाइड्रोजन इसको ना देके, चलो एक मिनट, चलो दूसरा भी करा देंगे, उसमें क्या है। फिलहाल पहले नाम देखना सीख लो, नाम देखना सीख लो। एक तरीका और है, मैं ये भी कराता हूं आपको, ठीक है, टेंशन मत लो। लेकिन एक तरीका और है कि इसका एक नाम और दे सकते हैं हम। कैसे दे सकते हैं, जरा ध्यान से देखो बच्चों। एक बात बताओ, ये एक क्या है, सिंगल चेन है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका दूसरा नाम पता है क्या बोल सकता हूं मैं, एन ब्यूटेन। एन का मतलब नॉर्मल चेन है, एन का मतलब क्या है, नॉर्मल चेन है, तो भाई एन ब्यूटेन। समझ में आ रही है बात कि भाई जब ये अपना सिंगल चेन है तो एन ब्यूटेन नाम रख दिया हमने, ठीक है। अच्छा अब यहां पे देखो, यहां पे इतना तामझाम किया हमने भाई, काउंटिंग करो, टू मिथाइल प्रोपेन ऐसे करो ना जी ना, ब्यूटेन का हिस्सा है ना ये, तो ब्यूटेन का हिस्सा ही रहेगा। लेकिन एक बार ब्रांच दिखाई दे रही है, तो अगर एक बार ब्रांच दिखाई दे तो लगाओ आइसो और रखो ब्यूटेन ही, नाम चेंज करने की जरूरत नहीं है। जैसे यहां पे ब्यूटेन किया, यहां प्रोपेन कर दिया, चेंज करने की जरूरत नहीं है। ब्रांच दिख गई ना कितनी बार, एक बार, आइसोब्यूटेन। क्या, आइसोब्यूटेन। अच्छा हाँ भाई, अब देखेंगे ध्यान से। अब इधर देखो, इस वाले में भी नॉर्मल चेन दिखाई दे रही है, पेंटेन, तो इसका नाम रख दो एन पेंटेन, नॉर्मल चेन है भाई। यहां पे क्या दिखाई दी, एक बार ब्रांच दिखाई दे रही है ना, इसका नाम रख दो आइसोपेंटेन। चेंज नहीं करना है, पेंटेन था पेंटेन ही रहेगा, बस लॉन्ग चेन है तो नॉर्मल, एक बार ब्रांच है आइसो, और अगर दो बार ब्रांच है, और अगर दो बार ब्रांच है तो नाम पड़ेगा नियोपेंटेन। क्या नाम पड़ गया, नियोपेंटेन। समझ में आ रही है बात? मतलब क्या बच्चों, देखो पेंटेन था तो पेंटेन ही रहा हर जगह, बस फर्क क्या है, लॉन्ग चेन है तो एन पेंटेन, एक बार ब्रांच है आइसो, दो बार ब्रांच है नियो, बस इतना सा करना है, ठीक है। अब देख लो यहां पे क्या है, हेक्सेन, तो हेक्सेन है ना, तो इसका नाम रख दो एन हेक्सेन, ठीक है, नॉर्मल हेक्सेन, एन हेक्सेन, ठीक है। ये तीन मिथाइल पेंटेन है, मतलब क्या ब्रांच एक बार दिखाई दे रहा तो एक बार दिखाई दे रहा, आइसो आइसो हेक्सेन करो इसको, आइसो हेक्सेन, क्या करो, आइसो हेक्सेन। आइसो का मतलब एक बार ब्रांच। अब यहां पे कितनी बार ब्रांच दिखाई दे रहा है, दो बार, इसका नाम करो नियो हेक्सेन। रहेगा हेक्सेन ही, रहेगा हेक्सेन ही, रहेगा पेंटेन ही, रहेगा ब्यूटेन ही, बस देखने का नजरिया क्या चाहिए, लॉन्ग चेन, लॉन्ग चेन है, लंबी श्रृंखला, तो एन लगा दो, सिंगल ब्रांच, सिंगल ब्रांच, एकल शाखा, तो आइसो लगा दो, और डबल ब्रांच ठीक है, द्विशाखा तो क्या लगा दोगे? नियो। क्या लगा दोगे? नियो। पल्ले पड़ रही है बात? तो इस तरीके से बच्चों आपका ये आइसोमर्स का टॉपिक खत्म होता है। ठीक है, इस तरीके से ये आपका आइसोमर्स का टॉपिक खत्म होता है। इसे नोट कर लेना बच्चों। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में इससे आगे के टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे।